हलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे आपके यूटूब चैनल स्टेडी एक्जाम में तो हम आज छे सितंबर 2020 का करेंट अफर्श पढ़ेंगे जो राष्टिय एबं अंतराष्टियों के लिए बहुत आई एमपी रहेगा ये डेली बेसेस पर 2020 का कोश्चंत रहेंगे और इसमें 30 प्लस प्रेशन रहेंगे और ये नोट्स भी आपको उपलब्द हो जाएगी और इसके हैड राइटिंग नोट्स वा पीडिय एप आप डाउनलोड कर सकते हैं ये डिस्क्रेप्शन में ठीक है तो चलो आँगे देखते हैं ये 6 सितंबर 2020 करेंट अफेर्स ये फहला देखो हाल ही में जारी बिस्प के सीर्चे 400 बिस्प विद्ध्यालों की लिष्ट में कितने भारती बिस्प विद्ध्यालों को सामिल किया गया है जो बिस्प में 408 टोप लेवल के ये विष्प विद्ध्याले है उसमें भारत को दो बिस्प विद्ध्याले का इसमें नाम मिला है चलो आँगे देखते हैं हाल ही में किस राज्य सरकार ने M3M Foundation के सांस समजोता किया है ये हर्याना सरकार ने किया है फिर आंगे देखते हैं हाल ही में नेशनल ट्राइवर रिसर्च कॉनफेरेंस का आयोजन कहां किया गया है नई दिल्ली में किया गया है हाल ही में किस राज्ज में मूर्त विरासत की रक्षा सरक्षन और पूर्णे स्थापना के लिए विधायक पारित हुआ है ये असम राज्ज में हुआ है हाल ही में लेट अस ड्रीम नमकुस्तक किस के द्वारा लिखी गई है ये पोप फ्रांसिस के द्वारा लिखी गई है हाल ही में राजू कुमार सिर्वास्तव को किस देश में भारत का राजदूत न्यूक्त किया है ये क्रोएसिया ये बहुत IMP questions है दोस्तों ये राजदूत पूछा है ये राजदूत ये राजू कुमार सिर्वास्ता भाई ये क्रोएसिया के राजदूत है अब देखते हैं नेश्ट हाल ही में साउथ इंडियन बैंक का नया MD और CEO निक्त किया गया है ये देखो MD और CEO ये बहुत ही IMP questions है इनको अच्छे से याद कर लेना ये railway SSC में तो फूछते चाहिए एक नम्मर का question ये मुरली राम क्रेशनन को साउथ इंडियन बैंक का MD और CEO निक्त किया गया है हाल ही में G20 विदेश मंत्रियों की असाधारन बेठक की अध्यक्चक्ता किसने की है ये साउधी अरब ने की है पिर देखो हाल ही में हाल ही में अठारवा हाल ही में सौरी हाल ही में अरतालिजवा एन्वल बर्ड ओपन ओल्लाइन चेस टूर्णामेंट किसने जीता है पी इलियन ने जीता है फिर ये सेकंड कोस्टन फिर M.D. और C.E.O. का आया है हाल ही में पंजाब एंड सिंद बेंक का नया M.D. और C.E.O. कोन है इनका एस क्रेशनन ठीक है चलो आँगे देखते हैं फिर हाल ही में देविस केपेल का नीदन हुआ है ये कोन थे ये क्रेकेटर थे दोस्तों क्रेकेटर थे मतलब बहुत आई M.P. कोस्टन सा है क्रेकेटर ही उनका हाल ही में नीदन हो गया कोन है ये डेविल डेविट केवेल है केपेट डेविट केपेल ठीक है नैश्ट देखते हैं हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रतेक जीले में कमांड कंट्रोल रूम इस्तापित करने की घोसना की है ये मद्ध्यप्रदेश सरकार ने की है ये मद्ध्यप्रदेश सरकार के जो सी एम है स्विवराज सिंग चोहन उन्हों ने इसकी इस्तापना की है नैश्ट कोशन देखते हैं हाल ही में कोविट नाइंटीन क्लेव कनेक्शन यूनिट किसने बिक्सित की है ये टाटा इस्टिल कंपनी है जो उसने इस्तापना की है फिर देखते हैं नैश्ट कोशन हाल ही में S.C.O. परिशत के सिखर सम्मेलन की मिजवानी कोन करेगा ये भारत करेगा फिर नैश्ट कोशन देखते हैं हाल ही में भारत और किस देश की नोसेना के बीच इंद्रा ने भी नोसेना अभ्यास परारंब हुआ है ये रूस ये रूस है जो हर बर्स अपने भारत के साथ इंद्रा नेवी नो अभ्यास करता है साइकिलिंग समेट 2021 की मेजवानी कोन करेगा ये दिल्ली मुंबई और बैंगलूर करेगा चलो नेश्टे देखते हैं हाल ही में भारत के नए चुनाव आयुक्त इसी के रूप में पदग्रन किया है राजिब कुमार है हाल ही में भारतिये नोसेना के साथ समान के रूप में की से पदग्रन किया है एस आर सर्मा ने किया है फिर नेस्ट देखते हैं संगहाई सयोग संगठन एस सी ओ ने तीन दिवसिये किस देश में आयोजित की जा रही है ये रूस में की जा रही है यू एस इंडिया इस्ट्रेटिक एंड पार्टनर्शिप फोरम के तीसरे नेतद्व सिकर सम्मेलन में मुख भासन कोन देगा ये नरेंद मोदी जी है नेश्ट कोशन देखते हैं हाल ही में केंद्री रेजार पे पुलीस वल स्री नगर सेक्टर का महा निदेशक के रूप में किसे निउक्त किया गया है ये चारू सिन्नहा जी को निउक्त किया गया है भारत Electronics Limited के अतिरिक्त निदेशक के रूप में किसे निउक्त किया गया है ये MB राज सेखर को निउक्त किया गया है तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए इसे सस्क्राइबर कीजिए और इसे कमेंड कीजिए